हेलो भाई, welcome to maths 99। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं class 8 exercise 8.1 के क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 6 तक को। तो ये चैप्टर का नाम है comparing quantities. तो हम इस चैप्टर का exercise 8.1 को पहले सॉल्व करेंगे। Question number 1 to 6 total सवाल 8.1 के एक ही वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, क्वेश्चन नंबर 1 है find the ratio of the following. हमें यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसी का हमको रेशियो पता करना है। तो रेशियो का मतलब होता है कि डिवाइड के फॉर्म में होना चाहिए। थ्री बाय फाइव को हम लोग थ्री रेशियो फाइव लिख सकते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं रेशियो। ठीक, अब हम लोग आते हैं सवाल पे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए है speed of cycle 15 kilometre per hour to speed of scooter 30 kilometre per hour. यहाँ पे एक बात समझेंगे, अगर यहाँ पे देखिए इस टू का ही मतलब होता है रेशियो, तो पहले ये ऊपर होगा अब बाद में ये होगा। इससे पहले हम लोग देखेंगे जैसे यहाँ 15 किलोमीटर है और यहाँ भी किलोमीटर है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल सा हम लोग डिवाइड कर देंगे और आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे मीटर और यहाँ पे किलोमीटर रहता तो दोनों को पहले एक यूनिट में हम लोग चेंज करते। दोनों को एक यूनिट में करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हमारा रेशियो निकलेगा। अगर नहीं है तो करेंगे, यहाँ पहले से है इसलिए हमको करना कोई ज़रूरत नहीं है। तो आंसर नंबर फर्स्ट का ए को हम लोग लिख सकते हैं 15 किलोमीटर टू 30 किलोमीटर। इसको किस में लिखना है, रेशियो में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका डिवीज़न करेंगे। 15 बाय थर्टी आता है वन बाय टू, और दोस्तों यही हो गया इसका रेशियो। रेशियो हो गया वन रेशियो टू, यही हमारा आंसर हो गया। इसी तरह हम देखेंगे बी को, तो बी में हमारा क्या है आंसर, बी में हमारा क्या है 5 मीटर टू 10 किलोमीटर। यहाँ पे समझेंगे, यहाँ मीटर है, यहाँ क्या है किलोमीटर, तो पहले हमें इसका यूनिट को सेम करना होगा। तो या तो मीटर को ही किलोमीटर में चेंज कर दीजिए या किलोमीटर को मीटर में, आपका मन। तो हम यहाँ क्या करते हैं, इस 10 किलोमीटर को हम मीटर में चेंज करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे 10 kilometre equal to 10 into one thousand metre, यही हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, पूरा टेन थाउजेंड, 10,000 मीटर। अब इसका रेशियो आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम 5 मीटर को रहने देंगे टू 10,000 मीटर। इसका रेशियो क्या हो जाएगा, रेशियो इसका हो जाएगा आपका फाइव बाय टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर से क्या होगा, टू टाइम में तो one by two thousand, one by क्या आ गया, टू थाउजेंड आ गया। तो इसको हम लोग इस तरह लिख सकते हैं वन रेशियो टू थाउजेंड। यही दोस्तों क्या हो गया हमारा आंसर। अब हम लोग देखते हैं सी। सी में क्या है, पचास पैसा टू फाइव रुपीज़। यहाँ पर पैसा है, यहाँ पे रुपीज़ है, तो पहले इसको हमको चेंज करना पड़ेगा। क्यों ना हम इसको भी पैसे में चेंज कर दे, तो फाइव रुपया है, इसको पैसे में चेंज, देखिए एक रुपीज़ का मतलब क्या होता है, हंड्रेड, हंड्रेड पैसा होता है। इसको क्या करेंगे हम, फाइव रुपीज़ को चेंज करने के लिए हंड्रेड से इंटू कर देंगे, तो फाइव इंटू हंड्रेड, तो यहाँ पे जो फाइव हंड्रेड क्या हो गया, पैसा हो गया। ठीक, अब इसका हमको बोल रहा है रेशियो निकालें, यहीं पे मैं निकाल लेता हूँ। अब इसको बोल रहा है रेशियो निकालें, तो रेशियो क्या हो जाएगा, पचास बटे पाँच सौ, ये जीरो ये जीरो कट गया, फाइव टाइम में ये टेन से, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका एक रेशियो टेन। यही दोस्तों आंसर हो गया। ठीक, ये तो सिंपल था। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। तो क्वेश्चन नंबर टू है convert the following ratio to percentage. यहाँ पे एक रेशियो दिया हुआ है, इसको किसमें चेंज करना है, हमको परसेंटेज में चेंज करना है। ठीक, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट को सॉल्व करेंगे। देखिए थ्री रेशियो फोर है, हमें आपने हमने आपको पहले ही बता रखा है कि थ्री रेशियो को हम लोग फोर थ्री बाय फोर लिख सकते हैं। और परसेंटेज में चेंज करने के लिए कुछ नहीं करना है, हंड्रेड से क्या कीजिए, इंटू कर दीजिए। हंड्रेड से जैसे ही इंटू करेंगे हम लोग, जैसे इंटू करेंगे फोर से ट्वेंटी फाइव टाइम में डिवाइड हो जाएगा, और थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट। दोस्तों हंड्रेड से इंटू करते हैं, लेकिन यहाँ पे परसेंटेज लगाना ज़रूरी है। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। उसी तरह बी नंबर देखेंगे, टू रेशियो थ्री है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू बाय थ्री, और इसको चेंज करना है परसेंटेज में तो हंड्रेड से इंटू दे देंगे और यहाँ परसेंट लगा देंगे। देखिए अभी यहाँ पर समझने वाली बात है कि ये तो डिवाइड नहीं होगा, तो क्या करेंगे, इसको इंटू कर देंगे तो two hundred by three percent. यहाँ पे आप इसको यहाँ पे छोड़ सकते हैं, लेकिन इसको यहाँ पे छोड़ना नहीं है, हमें यहाँ पे इसको इस तरह नहीं लिखना है, मिक्स फ्रैक्शन में इसको हमको लिखना है। तो थ्री का टेबल में तो ट्वेंटी तो नहीं आता है, उससे कम आता है एटीन सिक्स टाइम में, तो यहाँ पे एटीन आ गया, यहाँ पे टू और ये ज़ीरो नीचे, फिर यहाँ पे सिक्स टाइम में एटीन, फिर ये टू। हम इसको मिक्स फ्रैक्शन में सिक्सटी सिक्सटी सिक्स and two by three percent लिख सकते हैं। तो यही हो गया हमारा आंसर। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, हम दो तरीके से आपको बताएंगे, तो दोनों तरीका ही बेटर रहेगा, ठीक। तो दो तरीका से सेवेंटी टू परसेंट, समझेंगे बात को, seventy two percent of twenty five student, मतलब ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट टोटल है, टोटल नंबर ऑफ कितना है स्टूडेंट्स का ट्वेंटी फाइव, ये टोटल है, जिसमें में से सेवेंटी टू परसेंट, इसी पच्चीस का सेवेंटी टू परसेंट को मैथमेटिक्स में क्या है, इंटरेस्ट है और बाकी को नहीं है, ठीक। अगर हम ये समझते हैं कि टोटल स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट, मतलब कोई भी नंबर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, तो टोटल स्टूडेंट कितना है हंड्रेड परसेंट, जिसमें में से सेवेंटी टू परसेंट को मैथ में इंटरेस्ट है, बाकी को नहीं है। तो इसमें क्या करना है, हंड्रेड में अगर हम सेवेंटी टू को माइनस करेंगे तो हमारा क्या आता है ट्वेंटी एट, मतलब ट्वेंटी एट स्टूडेंट को क्या है मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला तो आप क्या कीजिए, हंड्रेड परसेंट को हम लोग ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं, लिख सकते हैं क्योंकि टोटल का बात हो रहा है। यहाँ पर से क्या कीजिए, एक परसेंट का वैल्यू निकाल लीजिए। एक परसेंट जैसे हंड्रेड का वैल्यू ट्वेंटी फाइव, तो एक का वैल्यू क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय हंड्रेड, इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाय फोर, मतलब एक परसेंट का वैल्यू एक वन बाय फोर आ गया। तो हमें क्या निकालना है, जिसको इंटरेस्ट नहीं है, मतलब ट्वेंटी एट परसेंट। तो ट्वेंटी एट परसेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे one by four into twenty eight percent. इसको यहाँ पे आप क्या करो, डिवाइड कर दो सेवन टाइम में, सेवन इंटू वन, मतलब सेवन स्टूडेंट ऐसे हैं, सेवन बच्चों को ट्वेंटी फाइव परसेंट में से सेवन बच्चों को क्या है मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट नहीं है। ये हो गया आपका आंसर निकालने का तरीका। पर हमको exam में इस तरह नहीं बनाना है, exam में हमको इस तरह नहीं बनाना है। exam में बनाने के लिए हम लोग एकदम क्या बोलते हैं, मतलब लैंग्वेज का यूज़ करेंगे, क्योंकि लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग इसका लैंग्वेज का यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर से कट करता हूँ। आप लोग समझ रहे हैं ना किस तरह निकला सेवन, बस समझना है। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि तरीके से कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हमको दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है यहाँ पे हमको गिवन है, क्या गिवन है कि seventy two percent of twenty five students students are good in mathematics, यही बात दिया हुआ है। सिंपल सा जो दिया हुआ था वही लिख दिए, कोई लफड़ा नहीं। हमने ये क्या किया, जो दिया हुआ है उसको लिख दिया। अब हम लोग समझेंगे कि परसेंट का बात हो रहा है तो हम यहाँ पर परसेंट दिया है, मतलब यहाँ लिखेंगे हम लोग percentage of students Who are who are not good in mathematics, not good in mathematics equal to, देखिए हमने क्या बात किया परसेंट का, 72 को पसंद है और नहीं पसंद वाले को कितना होगा, तो टोटल हम, अगर हम लोग कोई भी नंबर अपने आप में कितना होता है 100% होता है, तो 100 में 72 को पसंद है तो कितने को नहीं पसंद होगा, तो 100 में माइनस कर देंगे, तो 100 minus seventy two percent equal to twenty eight percent. देखिए हमारा आंसर निकल गया है, क्या निकला 28% हमारा आंसर निकल गया, लेकिन हमको परसेंटेज में नहीं निकालना है, हमको स्टूडेंट्स का नंबर बताना है। तो हम लिखेंगे number of, so number of students who are not good in mathematics equal to, देखिए ये क्या है 28% है, तो इक्वल टू 28% को क्या हम 28/100 लिख सकते हैं, कोई दिक्कत परसेंटेज को चेंज करने के लिए इस तरह लिखते हैं। तो किसका 28% है, तो टोटल का है, इसी का ना है, तो टोटल से इंटू कर दीजिए, ठीक। तो अब यहाँ पे हम लोग इसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, 25 से डिवाइड करेंगे 100 को 4 आएगा, फिर 4 से डिवाइड कर दीजिए 28 को 7 आएगा, तो दोस्तों हमारा आंसर 7 आ गया, बेहतर है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसको मैं एक और तरीके से बता सकता हूँ, एक और तरीके से बता सकता हूँ पर ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 पर। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर 4 है, a football team won 10 matches out of the total of match they play. मतलब वो लोग जितने मैच खेलते खेले थे उसमें में से 10 मैच वो लोग जीत चुके हैं। बात को समझिएगा, टोटल मैच जितना भी खेला हमको नहीं पता है, लेकिन 10 मैच उसी में से 10 मैच क्या हुआ, ये लोग जीत गया। If their win percentage was 40, मतलब ये जो 10 मैच जो ये लो, इन लोगों ने जीता उसी का परसेंटेज कितना है 40%। मतलब साफ है यहाँ पे उन्होंने क्या किया 60% मैच को क्या किया हार गया, और ये जीतने वाले का परसेंटेज कितना 40%। आप यहाँ पे एक बात पूछूंगा, क्या 40% और ये 10 आपस में इक्वल होंगे कि नहीं? मतलब ये 40% का ही तो वैल्यू 10 दिया हुआ है, तो हम लोग पहले आंसर अगर निकालना चाहेंगे तो ये 40% का वैल्यू कितना दिया 10, तो यहाँ से एक का निकल जाएगा 1/4, तो 100 का निकालने के लिए क्या करेंगे one by four into hundred, ये आ गया 25 मैचेस। मतलब हमको पता चल गया यहाँ पे 25 मैचेस खेला गया है, जिसमें में से 10 मैच उन लोगों ने हार गया है। तो यहाँ पे हमको इस तरह से नहीं बनाना है, ये हमारा हुआ आंसर निकालने का तरीका। हमको बनाना है प्रोसेस से, तो प्रोसेस का हम लोग यूज़ करेंगे।
ताकि आप लोग बेहतर स्कोर कर सको exam में। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं आंसर में, ठीक। हम लोग क्या करते हैं, मान लेते हैं कि उन्होंने क्या किया, टोटल मैच कितना खेला, एक्स मैच खेला। यहाँ पे लिखेंगे let the number of the number of total match, total match उन लोगों का मान लेते हैं M A T C H match equal to X, उन्होंने एक्स मैच खेला, ठीक, एक्स मैच टोटल खेला। हमको क्या दिया है, परसेंट दिया है फोर्टी परसेंट। अब हम वो नहीं निकालेंगे, देखिए ये इसके इक्वल है, मतलब ये किसका इक्वल है, फोर्टी परसेंट किसका होगा, एक्स का ही तो होगा फोर्टी परसेंट। ये किसका फोर्टी परसेंट है, टोटल मैच का ही तो फोर्टी परसेंट है, जिसका आंसर एक्स है। तो यहाँ पे हम लोग गिवन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन का भी आप यूज़ कर सकते हैं कि फोर्टी परसेंट ऑफ एक्स, यही एक्स का मतलब टोटल मैच का ही ना फोर्टी परसेंट टेन है, तो क्या हम forty percent of X equal to ten लिख सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं। यहाँ से क्या होगा, आपका एक्स का वैल्यू पता चल जाएगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, फोर्टी परसेंट को फोर्टी बाई हंड्रेड लिख सकते हैं, ऑफ का मतलब इंटू है वो लिख सकते हैं, x x equal to ten. आप क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे, कर दीजिए टू फाइव, मतलब two x by five equal to ten. इधर उधर तो आप लोग करना जानते हैं, इधर ये फाइव डिवाइड में, उधर जाएगा तो इंटू में, इंटू में मतलब two x into fifty, x equal to fifty by two, हमारा आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव। मज़ा आया, ठीक। ये हुआ क्वेश्चन नंबर फोर। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। हाँ, तो क्वेश्चन नंबर फाइव पे देखिए, चमेली नाम की कोई महिला है, लेडीज़ है, लड़की है, कुछ भी बोलिए, वो क्या की, कहाँ गई, मार्केट गई। कहाँ गई, मार्केट गई, और उन्होंने जमकर शॉपिंग किया और अपना जो है ना, देखिए यहाँ पे मिस प्रिंट है, यहाँ स्पेंडिंग होगा, यहाँ पे स्पेंडिंग होगा, यहाँ पे पी छूट गया है, S P E N D spending seventy five percent उन्होंने क्या किया, अपने पैसे का सेवेंटी फाइव परसेंट वो खर्च की, ठीक। लेकिन खर्च करने के बाद भी उनके पास कितना बचा, सिक्स हंड्रेड बचा। बात को समझिएगा, देखिए उसके पास कोई भी नंबर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, उन्होंने क्या किया, हंड्रेड में सेवेंटी फाइव परसेंट क्या किया, पैसे को खर्च कर दिया, तो क्या बचा, twenty five percent, twenty five percent. और लेकिन असलियत में पैसे जो है वो कितने बचे, सिक्स हंड्रेड, मतलब ये ट्वेंटी फाइव परसेंट का वैल्यू क्या आ गया, सिक्स हंड्रेड हुआ।
सिक्स हंड्रेड हुआ यहाँ ट्वेंटी फाइव का वैल्यू। यहाँ पर से हम क्या करेंगे, एक परसेंट का वैल्यू निकाल लेंगे। तो एक पच्चीस का वैल्यू सिक्स हंड्रेड, तो एक का क्या होगा, इसको डिवाइड कर दो, इसको यहाँ से ट्वेंटी फोर टाइम में ये कट गया, ये एक परसेंट का वैल्यू आया। तो हंड्रेड का निकालने के लिए क्या करेंगे, इंटू कर दीजिए हंड्रेड से। जब हंड्रेड से इंटू करेंगे तो ये क्या आ गया, टू थाउजेंड फोर हंड्रेड इसके पास टोटल रुपीज़ होंगे शुरुआत में। पर हमको इस तरह नहीं बनाना है, हम यहाँ पे आपको आंसर बता रहे हैं कि आप मतलब क्वेश्चन को समझाना चाह रहे हैं कि इसी टाइप से है, लेकिन हमको लैंग्वेज का यूज़ करना है, बनाना है इसी तरह से, पर हमको क्या करना है, लैंग्वेज का यूज़ करना है। ठीक, तो यहाँ से इसको हमें कट करता हूँ, कट कट। अब आते हैं सॉल्यूशन पे। तो सॉल्यूशन क्या है, हम लोग क्या करेंगे, इसमें मानेंगे, क्या मानेंगे, जो निकालना होता है हम लोग उसी को मानते हैं। मानते हैं लेट, लेट हम लोग क्या करते हैं, उसके पास जो शुरू का अमाउंट है वही मान लेते हैं। Let the amount, let the amount of money, let the amount of money which Chameli had in the beginning, मतलब मान लेते कि उसके पास जो अमाउंट होगा, जो पैसे होंगे वो शुरुआत में क्या होंगे, उसके पास एक्स रुपीज़ होंगे, रुपीज़ एक्स है, ठीक, रुपीज़ एक्स है। उन्होंने क्या खर्च किया, कितना खर्च किया, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि his sorry her spending, her spending percentage of money, her spending percentage of money कितना खर्च किया, twenty sorry seventy five percent. So so remaining, so remaining percentage of money equal to hundred में सेवेंटी फाइव को माइनस कर देंगे, करेंगे तो ये क्या गया ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक, ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या हो गया, इसका वैल्यू चल गया। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया है कि उसके पास पैसे किसने कितने बचे हैं, सिक्स हंड्रेड बचे हैं, और यहाँ पे हमें परसेंटेज में भी पता चल गया कि उसके पास पच्चीस परसेंट बचा है। तो यहाँ पे हम ये बात तो लिख सकते हैं ना, क्या पच्चीस percent of x equal to six hundred होगा। इसको सॉल्व कर दीजिए, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा और शुरुआत का पैसा। ये वन बाय फोर से चल गया, one by four x equal to six hundred. तो एक्स इक्वल टू ये डिवाइड में उस साइड जाएगा तो इंटू में इंटू कर दीजिए, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ से पता चल गया, तो यहाँ पे लिखेंगे thus she had rupees twenty four hundred in the beginning, in the beginning. ठीक है, अब आते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए ये क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोल रहा है कि if sixty percent people in a city like cricket, मतलब कोई शहर है उसमें सिक्सटी परसेंट लोगों को क्रिकेट पसंद है, थर्टी परसेंट लोगों को फुटबॉल पसंद है, और जो बच्चा मतलब सिक्सटी प्लस थर्टी हो गया नाइन्टी, नाइन्टी मतलब नाइन्टी परसेंट को क्या है ये दोनों गेम पसंद है, बचा कितना टेन परसेंट, टोटल मान लीजिए हंड्रेड है तो टेन परसेंट, तो टेन परसेंट को हमको यहाँ पे अदर गेम पसंद है, मतलब और, और भी जो गेम है वो पसंद है। What percent of the people like other game, तो हमें पहले बताना है कि व्हाट परसेंट ऑफ, तो यहाँ तो हमारा टेन परसेंट आंसर आ गया। If the total number of people is fifty lakh, यदि टोटल जितने भी शहर में लोगों लोग रहते हैं मतलब उसका वैल्यू क्या है फिफ्टी लाख है, तो find the exact number who like each type of game, मतलब सबका, मतलब क्रिकेट कितने लोग पसंद करते हैं, फुटबॉल और अदर गेम कितने लोग पसंद करते हैं, सबका नंबर हमको निकालना है। तो सबसे पहले ये पचास लाख का वैल्यू का मतलब क्या है, ये हंड्रेड परसेंट का वैल्यू दिया है क्या पचास लाख, यही तो दिया है। यहाँ से हम एक परसेंट का वैल्यू निकाल सकते हैं, पचास बटे हंड्रेड, ये जीरो हो गया, one by two lakh, one by two lakh हो गया, मतलब वन बाय टू लाख का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे पचास हज़ार हुआ, यही तो हुआ। वन बाय टू का मतलब क्या हुआ पचास हज़ार हुआ। तो यहाँ पे एक परसेंट का पचास हज़ार, तो सिक्सटी परसेंट का क्या हो जाएगा, सिक्सटी इंटू पचास करेंगे छः तीस हो गया, एक दो तीन चार आठ पाँच, मतलब थर्टी लाख। थर्टी लाख क्या हो गया, क्रिकेट पसंद करते हैं। तो इसको इस तरह नहीं बनाना है, हमको बनाना है लैंग्वेज में, हमको किसमें बनाना है, लैंग्वेज में बनाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, लैंग्वेज में इसको बनाने का कोशिश करेंगे। ठीक है, तो इसको इरेज कर देता हूँ मैं पहले। ठीक है, ठीक, अब हम लोग यहाँ पे स्टार्टिंग से बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग स्टार्टिंग में यही करेंगे, आंसर, आंसर Percentage percentage of people who like other game. तो आपको पता है, देखिए सिक्सटी को कितना पसंद है, मतलब क्रिकेट कितने पसंद है, सिक्सटी परसेंट, फुटबॉल थर्टी परसेंट, तो सिक्सटी प्लस थर्टी क्या होता है, नाइन्टी होता है। तो अगर हम इसका निकालेंगे तो हंड्रेड में ही तो माइनस करेंगे, तो hundred minus sixty plus thirty percent, इसको रख दीजिए ब्रैकेट में और यहाँ हो जाएगा आपका बड़ी ब्रैकेट। ये सब क्या है, परसेंट में, तो सिक्सटी हंड्रेड तो रहेगा ही, ये नाइन्टी हो जाएगा आपका परसेंट इक्वल टू टेन परसेंट। तो टेन परसेंट का टेन परसेंट ये परसेंटेज किसका निकला, वैसे लोगों को जो अदर गेम पसंद है। अब हमको सबका नंबर निकालना है, ठीक। यहाँ पे लिखेंगे, हम लोग को दिया है टोटल नंबर ऑफ पीपल। आपको हैंड राइटिंग में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं इसमें सुधार करूँगा। अगर कोई दिक्कत नहीं है तो एक कमेंट कर दो, नहीं सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, यस या नो में आप जवाब दे सकते हो, मैं समझ जाऊँगा आप किस विषय में बात कर रहे हो। यहाँ पे लैक का बात हो रहा है तो टोटल नंबर टोटल नंबर ऑफ, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है हैंड राइटिंग में तो कोई बात नहीं, आ, यस नो में आप जवाब दे सकते हैं। तो हमें यहाँ पे दिया है टोटल नंबर ऑफ पीपल पचास लाख टोटल हमको दिया है और सबका परसेंटेज दिया है, तो हम आराम से नंबर निकाल सकते हैं। इसलिए the number the number of people who likes, who like क्या करते हैं वो लोग, क्रिकेट खेलते हैं, तो क्रिकेट मतलब क्रिकेट को पसंद करते हैं। तो क्रिकेट का परसेंटेज कितना था, सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट, और टोटल में हम लोग दिया हुआ है, तो ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो ख़त्म, सिक्स फाइव चार थर्टी, थर्टी लाख। यहाँ पे लाख कहाँ से है, यहाँ से हमने लाख को कॉमन ले लिया है, ठीक। अब हम लोग आते हैं the number of people who like football equal to, football का कितना दिया हुआ था, थर्टी परसेंट, तो थर्टी बाय हंड्रेड लिखेंगे। तो टोटल में क्या करते हैं हम लोग, इंटू कर देते हैं, यहाँ से एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन लाख, ठीक। अब क्या बचा, टेन परसेंट मतलब अदर पीपुल, यहाँ पे लिखेंगे the the number of people who like अदर गेम, अदर गेम पसंद करते हैं कितने, तो परसेंटेज हम लोग टेन परसेंट निकाले थे नहीं यहाँ पे, ये टेन परसेंट किसका निकाले, जो लोग अदर गेम पसंद करते हैं। तो क्या करेंगे, टेन टेन परसेंट को टेन बाई हंड्रेड लिखेंगे इंटू पचास, यहाँ एक ज़ीरो एक ज़ीरो, यहाँ एक ज़ीरो एक zero, five into one five lakh. तो दोस्तों यही था, था आपका। अगर आप चैनल पे नए हो एक बार देख लो आपको आंसर शुरू से देख लो सिक्स नंबर को। पहले हमने क्या क्या परसेंटेज दी, ये जो लोग अदर गेम खेलते हैं उसका परसेंटेज निकाला, फिर टोटल आप नंबर दिया हुआ था, फिर सबको हमने चेंज कर दिया नंबर पे सबका परसेंटेज की मदद से। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब। और एट क्लास का अभी मैंने एट चैप्टर ख़त्म किया है, वन से लेकर सेवन तक का सारा क्लास आपको पहले से ही प्लेलिस्ट पर है, वहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको आप जाकर दे सकते हो। और क्लास नाइन का भी इसी चैनल पे चल रहा है, अगर आप क्लास नाइन में जाओगे तो आपको यही चैनल काम देगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.